अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण का काम जोर शोर से चल रहा है। संभावनाएं जताई जा रही हैं कि जनवरी 2024 में मंदिर में रामलला की प्रतिष्ठा हो सकती है। इस समारोह में पीएम Modi भी शामिल होंगे। लेकिन इस समय एक ऐसी खबर आ रही है जिससे सियासी गलियारों में खलबली मच गई है। दरअसल कांग्रेस पदाधिकारियों ने राम मंदिर जन्मभूमि के मुख्य पुजारी Acharya Satyendra Das से मुलाकात की है और इस मुलाकात ने बीजेपी को परेशान कर दिया है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं इस रिपोर्ट में। अयोध्या में राम मंदिर के पहले चरण का काम दिसंबर के अंत तक पूरा हो जाएगा। इसके बाद रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा अगले साल 22 जनवरी को हो सकती है। 20 से 24 जनवरी के बीच किसी भी कार्यक्रम में शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi भी अयोध्या पहुंचेंगे। लेकिन अब खबर यह भी है कि Modi के राम मंदिर पहुंचने से पहले ही Rahul Gandhi मंदिर में पूजा अर्चना करने की तैयारी में हैं। दरअसल कयासों को और मजबूती उस समय मिल गई जब Acharya Satyendra Das से Rahul Gandhi के सलाहकार और राजीव गांधी फाउंडेशन के सीईओ विजय महाजन की मुलाकात की खबरें सामने आई। Acharya Satyendra Das ने भी इस खबर की पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि एक सप्ताह पहले बातचीत हुई थी। विजय महाजन के अलावा कुछ कांग्रेसी नेताओं ने भी श्री राम जन्मभूमि मंदिर के मुख्य पुजारी से संपर्क किया था। Acharya Satyendra Das ने कहा कि Rahul Gandhi से तिथि निर्धारण के बाद अयोध्या दौरे को अंतिम रूप दिया जा सकता है। आपको याद दिला दें कि ये वही पुजारी हैं जिन्होंने यूपी में भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत से पहले Rahul Gandhi को यात्रा की सफलता के लिए पत्र लिखा था। लेटर में उन्होंने लिखा था कि मैं आशा करता हूं और प्रार्थना करता हूं कि जिस मिशन के लिए आप लड़ रहे हैं वह सफल हो। मैं आपको आपके लंबे जीवन का आशीर्वाद देता हूं। आप लोगों के हित में और लोगों की खुशी के लिए सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय के लिए काम कर रहे हैं। मैं भगवान राम की कृपा आप पर हमेशा बनाए रखना चाहता हूँ। db live ki report.